हसरत साहब, आज तक आपने अंदाज़न कितने गीत लिखे होंगे?
मैंने भाई साहब गालिबन समझो कि मुझे पचास बरस गुजर चुके हैं शायरी करते हुए। मैंने ढाई हज़ार गाने फिल्मों के लिखे हैं। इसके अलावा अदबी जो नगमात हैं मेरे वो अलग हैं।
अपने कुछ ऐसे गीत हमें बताइए जो आपको बहुत पसंद हों, चंद एक गीत ऐसे।
गीत?
जी।
अच्छा, चंद गीत है, जैसे कि मेरा समझ लीजिए कि एक तो सूरज का गाना मुझे बहुत पसंद है, बहारो फूल बरसाओ मेरा महबूब आया है। उसके बाद मैंने हुजूर माहौरात के ऊपर बहुत ज़्यादा गाने लिखे हैं, या आपने सुना होगा और महसूस किया होगा और मेरे नगमे जब सुनते हैं, क्योंकि जितने मैंने माहौरात पर गाने लिखे हैं इतने मेरे ख्याल से किसी शायर ने लिखे नहीं। चश्मे बदूर माहौरा था, तेरी प्यारी प्यारी सूरत को किसी की, ये ससुराल का गाना ये भी मुझे बहुत पसंद है। और बहारों फूल बरसाओ ये सूरज में, इन दोनों का ट्रांसलेट है हर लैंग्वेज के अंदर, अंग्रेज़ी में भी है, ये एच एम वी ने अंग्रेज़ी में भी हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय हैं, उन्होंने ट्रांसलेट किया है और गाए भी रफ़ी साहब हैं, और अंग्रेज़ी में यही थॉट है, यही धुन है, यही सब सुख मौजूद है। उसके अलावा आप समझ लीजिए कि शब बखैर फारसी टुकड़ों को मैंने किस कदर पॉपुलर, ये जंगली का गाना ये ये भी मुझे बहुत पसंद है। मैं महारात के आपको गाने सुना रहा हूँ। बुरा मान गए, ये आए मिलन की बेला का है, सर आँखों पर, ये असली नकली का है। इस तरीके से मैंने महारात के ऊपर बहुत, गुस्ताखी माफ़, ये भी सूरज का गाना है, चेहरे पे की जुल्फ़ें कह दूँ तो हटा दूँ मैं, गुस्ताखी माफ़, मैंने बहुत महारात, क्योंकि हमारे शायर भी तो समझदार थे ना, जैसे शकील साहब के मूसीकार नौशाद साहब समझदार थे, शायर शायरी को समझते हैं, समझे, इसी तरीके से हमारे मूसीकार शायरी को समझते थे, इसीलिए ये उर्दू अदब और फ़ारसी के टुकड़े इस्तेमाल करने को मिले।
हमारी याद आएगी।